तुमश्कार बच्चों स्वागत है आप समय का आपके अपने अपने आउनलाई संस्थान परिक्षा प्रसमें उत्तर प्रदेश पुलिस कॉंस्टेबल रीक्जाम में पूछे गए हैं परिक्षाओं में इन्हें हम लोग कैसे हल करेंगे और क्या परसप्षन होना चाहिए और क्या सारे फीगर होते हैं कैसे समेट्री बनती है सारी चीजे हम लोग अगले पास से साथ बढ़ में देखेंगे तो सबसे पहले आते हैं यह जो आपके कोशिक पूछ अगर प्रश्च बन पर प्रश्च ऑप समझते सारी आप समझेगा हमारे पास कितने फीगर होते हैं जैसे आपके पास सिलेंडर हो गया Cylinder के साथ Cone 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 के सा होता है जिसमें एजेज होते हैं और ऐसा बोल सकते हो कि उनके जितने भी बीसेसें वह सारे सिमेटरिकल होते हैं इसमें क्योंकि कर्व सेफ है इसमें वक्तर होता है इसका पॉलिहटर नहीं कहलाता इसका उपर और नीचे अगर cross section हम लोग देखेंगे तो एक जो आपका क्या होता है बेलन होता है इसका उपर नीचे ये क्या होता है ये वृत्त होता है यानि कि circle होता है और अगर इस cross section को देखेंगे तो ये हमें क्या देता है ये हमें rectangle देता है और अगर इस से हम plane से cut करेंगे तो हमें क्या देगा हमें circle देगा तो किस प्रकार से हमारा यह मिलता है देखो यह हमारा क्या होता है यह हमारा cylinder होता है अगर आप उपर और नीचे देखो तो आपको वृत्त मिलेगा अगर किसी plane को आप ऐसे कट करोगे तो यह आपको circle कुछ ऐसे दिखेगी जो आपके ellipse के form में देखेगी ऐसे सीधा कट करेंगे सीधा कट करने का मतलब अगर base के हम क्या करेंगे समानांदर कट करेंगे तो हमें क्या मिलेगा हमें वृत्त मिलेगा अगर हम slant करके तिलचा कट करेंगे, किसी भी degree पे कट करेंगे, तो हमें क्या मिलेगा, यह हमारा figure जो है, यह थोड़ा सा और आप इसे, जो कालो यह आपका क्या हो जाएगा, elliptical हो जाएगा, और इसके axis से मतलब कि अगर उपर से नीचे plane को कट करेंगे, तो उपर से नीचे इसे मतलब आप आपको क्या मिलेगा आपको सய्कल मिलेगْ, तो यहां पर आपको जो मिलेगा, यह कहां से पास हो, तो यह आप देखोंगे, ऐसे कट यह हमारा करेगा तो यह जो आपका बनेगा इसे हम लोग प्रोला बोलेंगे और अगर यह सेंटर से और भी थोड़ा इंकलाइंड कर दोगे तो हमारा क्या बनेगा यह हमारा हाइपर बोला बनेगा हाइपर बोला जनरली क्या होता है यह पर डोल होता है उसको हाइपर बोला बोलोंगे और और हमारा इसे मुझ चोड़ा सा होता है बस इतना उंतर होता है अगर किसी कोन को उसके वर्टिक्स से Nee, तो यह हमें क्या मिलेगा यह हमें एक ड्रेंगल के रूप में मिलेगा हमें क्या मिलेगा एक त्रिभुज मिलेगा इस बात को ध्यान दीजेगा अगर हम गोला की बात करें इस फेर की बात करें तो इस फेर में अगर सेंटर से कोई प्लेन पास हो रहा है तो सेंटर से कोई प्लेन पास करेगा तो हमेशा क्या होगा हमेशा आपको वृत्त मिलेगा सरकल मिलेगा यहीं नहीं अगर कोई plane suppose करो कि एक plane आपने क्या किया एक plane से आपने ऐसे कट कर दिया तो यहाँ पर भी जो मिलेगा आपको वृत्त ही मिलेगा यह ध्यान दीजेगा next आते हैं हम लोग अगर यहां पर यह हमारा to ride होता है जैसे आपने cycle का tube देखा होगा यह और कुछ नहीं आपका slender होता है इसी को घुमा के बना दिया जाए तो यह to ride हो जाता है इसे अगर आप इसमें एक्सिस में perpendicular कट करोगे तो आपको क्या मिलेगा और अगर आप इसे बे ает होते हैं दूसरी बात यह faces क्या होते है सिंप्रिकल होते हैं और प्रतेएक अंगर वर्टेक्स की बात करें तो इतने से इस इसине वर्टेक्स पर तीन face होगा तो इनुमें से जो हमारे पॉलि हेड में हो तो आई थो सारे आयत होंगे एक अगर वर्ग है तो सारे वर्ग होंगे एक अगर है तो सारे और होनोंगे कि सारी कि सारे हैं वह एक ही जैसे हो जाएंगे तो उन्हें हम लोग प्लैटोनिक सॉलिड बोल देंगे केबल पांच प्रकारते प्लैटोनिक सॉलिड होते हैं जिनमें आपका क्या होता है जिनमें आपका एक चतुस फलक होता है एक आपका यहां पर बोल सकते हो पंच फलक होता है यह आपक आइसे ही आईपोस वहेड़ॉवारे में सुने होगे और इनके बारे में पढ़ेंगे, बाकी प्रिज्म होता है और प्रिज्म के साथ पिरामिट देखेंगे, तो एक एक करके हम लोग जल्दी से देख लेते हैं, जो हमारे प्लेटॉनिक सॉलिड होते हैं, पांच प्रकार के करते हैं इनमें कुल फलक की संख्याएं होती है वो छे होती है जो वर्टिस की संख्या होती है जो किनारे होते हैं यह किनारे कितने होते हैं इनमें जो एज हैं यह एज की बात किया जाए तो एज बारा होते हैं और अगर अगर हम इसे ओपन करते तो यह हमारा कुछ इस प्रक केर्व क्यूब का आप एक तिर्षा सा कोना कटकर सकते हो तो यहां पे जो फीगर बनेगा ये आपके ऊपर प्रिभुष बनेगा यğimiz किया क्या हो जाएगा यह हमारा टुस फलक हो जाएगा अगर हम क्या करते हैं अगर एकदम बीचों या आप ऐसे पो सकते हो एक प्लेन ऐसे करता है तो यह बेस के आधार पे होगा यहां पे क्या बनेगा यहां पर वर्ग बनेगा और अगर हम लोग क्या करते हैं इधर perpendicular भी cut करते हैं, तो perpendicular में भी आपका क्या बनेगा? वर्ग बनेगा. Q-wide की case में यही क्या हो जाएगा? Q-wide की case में, वर्ग की जगा पे अगर आप ऐसे cut करते हो, तो आपको वर्ग और ऐसे cut करते हो, तो आपको आयत मिलेगा, मतलब उसके base का जो आतार होगा, उसके base का आकार ही आपको यहाँ पे मिलेगा. अब आते हैं, हम लोग tetra headron की बात करते हैं, tetra headron किससे बनता है? यहाँ पे आप देखोगे, यहाँ पे आपको चार त्रिभूस दिख रहे होगे, तो चार equilateral समभाहू त्रिभूस से मिलके यह figure बनता है, कुछ इस प्रकास से आपको दिखता है, यह figure अगर आप बनाओगे, तो यह figure कुछ इस प्रकास से आपको यह दिखता है, इसमें तीन triangle, एक vertex पे तीन त्रिभूस मिल रहे होते हैं, पुल मिला के चार फलक होते हैं, और चार ही इनके क्या होते हैं, vertices होते हैं, apex होते हैं, और इनके 6 edge होते हैं, अगर edge की बात किया जाएं, अगर हम इसे open करते हैं, तो हमारा open करने के बाद, यह कुछ इस प्रकास से दिखता है, और रही बात अगर हम इसे cut करते हैं तो एक तो तरीका है कि आप इसका top cut कर दो, top cut कर दोगे तो आपको फिल से क्या मिलेगा, फिल से आपको tetra head on ही मिल जाएगा, और अगर आप इसे vertex से होते हुए किसी symmetry पर pass करोगे, तो आपको क्या मिल जाएगा, त्रिभूज मिलेगा, आ ऐसी दसा में आपके पास कितने होंगे, चार उसका क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा, मतलब अगर आप इसे सीधा cut करोगे, तो सीधा cut करने पर आपको क्या बनेगा, एक त्रिभूज बनेगा, ये आप देख पा रहे होगे कि यहाँ पे क्या बन रहा है, यहाँ पे ए हेड्डॉन तो होता है कि यहां पे भी इक्विलेटर ्टेंगल होते हैं लेकिन आठ जैसे आपका आठ्यहेड्डॉन में 8 सम्भाहू त्रिबुज आपस कुछesian आपका इस प्रकास से यहाँ पर देखनों को मिलता है जो इनका Net कहलाता है अब दोन दो प्रेंकर क्रॉस्चन को तो अगर आप क्रॉस्क्षन कट करोगे तो रहाइस क्रॉस्चन क 파 Istvallam रोगे तो अगर हम इसे वर्टिसस से कट करते हैं तो वर्टिसस से कट करने पर क्या हो जाएगा वर्टिसस से कट करने पर यह हमारा ट्रेपोजाइट सकता है आगे हम लोग देखते हैं कि हमारा यह दोडिका हेड्रान क्या होता है जिसे 12 फलक बोलते है द्वादस फलक में क्या होता है किस से मिल के बना होता हैıyla एक व्यूझाया पर शारे पेंटागन ही बने होते हैं जैसे आप यह देख पा रहे होगे और एसे एक पेंटागन इधर और सबते हें लगते चुर्द भूल के अगर देखोगे तो यहांपर वटक्स की बात करोगे तो एक वर्टिक्स पे आपको तीन पेंटागन मिलते हुए यहां पे दिखाई देंगे, ऐसे यहां पे तीन पेंटागन आपको यहां पे दिखाई देंगे, ऐसे एक पेंटागन आपको यहां पे दिखाई देंगे, मतलब एक आपके एज पे तीन पेंटागन सर्फ करते हैं तो घ्रОच से कटinkे वरणा अगर हम से किसी प्लें से क्ट करते हैं तो प्लें से कट करने में तो अलग अलग फीगर मिलते हैं जैसे अगर आपका प्लें कटता हुआ छेसiban को deci हे गा तो जितनेBT को करेगा उतना हो जाएगा यहां पर 6 करेगा तो यहां पर हेक्सागान मिलेगा ऐसे ही अगर हम क्या करेंगे अगर 8 साइडों को कट कलता हुए मिलेगा तो यहां पर क्या मिलेगा यहाँ पर awesome मिलेगा उसके और उपर आपको 4 ट्रंगल मिलेंगे. तो ये आप ध्यान दीजेगा. अगर आप कुछ इस प्रकार कट करते हो, कि ये 5 फेसेश को टच करेंगे, तो आपको pentagon मिलेगा. आप कुछ इस प्रकार से कट करते हो, कि 6 फेसेस को टच करेगा वो plane, तो hexagon मिलेगा. क्या बनेगी वह हमारा देकावन बनेगा मतलब इसमें दस भुजाओं वाला क्या बनेगा एक पॉलिगॉन बनेगा ऐसे करें विशंती फलक की जिसे हम आइकोस और बोलते हैं यहां से भी प्रश्न पूंचा था इसमें क्या होता है इसमें एक वर्टेक्स पे पांच सूखते हैं अगर आप इसे देखोगे तो इसे अब एक चीज समझेगा कि अगर आई-पोसो है डॉन के सारे जितने भी फलक है उनके मत्द्र बिंदूों को मिला दिया जाएगा तो हमाई के मिल जाएगा हमें यह वाला फीगर मिल जाएगा ठीक है हमें क्या मिल जाएगा ह यह वही चीज यहां पर लिखा हुआ है, अब रही बात इसको cut करने की, तो फिर से वही बात कि जितने surfaces को लेके cut करोगे, आपको वही symmetry मिलेगी, जैसे अगर आप 5 surface को लेके cut करोगे, तो आपको 5 क्या मिलेगा, आपको pentagon मिलेगा, आप 6 को लेके करोगे, तो आपको 6 hexagon मिले सकता है, इस बात को ध्यान दीजेगा, जिसमें 10 भुजाय होती है, और इस प्रकास से आपका, यह हमारे polyhuddon होते है, अब रही बात square prism की, तो square prism में जो इसका base होता है, यह square होता है, इसे हम किसी ऐसे plane से cut करते हैं, जो इसके parallel होगा, बेस के, तो हमें क्या मिलेगा, हमें qvoid होता, तो हमें क्या मिलता, ऐसे cut करने पर आयत मिलता, इस बात को आप ध्यान दीजेगा, ठीक है, नेक्स आते हैं, प्रिजम क्या होता है, ए प्रिजम में कई प्रकार के होते हैं, जैसे यह base के आधार पे होते हैं, अगर आपको base त्रिभुज दिख रहा हो, जैसे यह, यह माननों base है, और इसी को हम लोगों ने बढ़ा दिया, तो जो base है, अगर base त्रिभुज है, तो इसे triangular prism बोलेंगे, अगर base क्या है, पेंटागॉन है, तो इसे pentagonal prism बोलेंगे, अगर base square है, तो हम square prism बोलेंगे, जिसे आयत, और हम लोग क्या बोलते हैं, हम लोग cube और q practice से cut करते हो, तो आपको क्या मिलेज़ेगा, trapezoid मिलेगा, एसे similarly इसमें, अगर आप किसी vertigous के parallel में करते हो, तो आपको trapezoid मिलेगा, और अगर आप सीधे cut करते हो, तो आपको क्या मिलेगा, आपको यहां पे pentagon ही मिलेगा, जो base है, आपका वही मिलेगा, अंतिम figure हम finger से सब्धाराइब हो सकता है लेकिन बाकि जो आपके होँगे बाकि आपके क्या होँगे बाकि आपके च्रorf education तो अगर आप फिर से ऊपर आप ऐसे कोई प्लेन स से कते हो तो इस प्लेन से कट करने पर आपको ऊपर क्या मिलेगा उपर आपको same जो figure है वही figure आपका उसका truncated मिल जाएगा मतलब आपको piramidhi मिलेगी ऐसे इसमे भी आपको क्या मिलेगी पिरamidhi मिलेगी इसमे भी आपको piramidhi मिलेगी उसी same base का लेकिन अगर आप किसी इसके axis से करते हो तो axis से क्या बनेगा त्रेभुज भी बन सकता है और axis से ट्रेपोजाइड भी बन सकता है तो यह हमारा plane symmetry इसे cut करेगा तो उमीद है कि इस वीडियो के बाद आपको बहुत सारा फायदा मिलेगा और मैं इसकी बहुत सारे question भी आपको बहुत जल्द करवा दूँगा तो आज की session में वस इतना है फिर मिलूँगा धन्यवास सबीगा